हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। और देखिए आपके स्टेटस में अलग अलग तरीके की समस्याएं आ रही हैं। बहुत सारे बच्चों ने मेरे पास स्टेटस को शेयर किया है, तो आज की इस वीडियो के माध्यम से सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे और ये भी आपको मालूम चल जाएगा कि आपका स्टेटस किस तरीके से दिखा रहा है तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी या फिर नहीं आएगी। इसलिए कि बहुत सारे बच्चों की स्कॉलरशिप की स्टेटस में अलग अलग तरीके की समस्याएं आ रही हैं, तो आपका स्टेटस किस किस तरीके से दिखाएगा तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी, अदरवाइज किस तरीके से इसको स्टेटस दिखाएगा तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि नहीं आएगी। इसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे और जिन भी बच्चों के स्टेटस में कुछ अलग तरीके की समस्याएं आ रही होंगी वो जा करके सारी चीज़ों को शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे भी, व्हाट्सएप नंबर पे भी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। ठीक है, सभी स्टेटस के बारे में बात करेंगे। और देखिए आपको मालूम है कि जो स्कॉलरशिप की राशि की आने की डेट है, यानी कि स्कॉलरशिप का पैसा आना है, वो काफ़ी जल्द है, वो काफ़ी जल्द ही आने वाला है। लगभग लगभग आपके समझिए कि पाँच दस दिन पंद्रह दिन के अंदर आपकी स्कॉलरशिप की राशि आपके bank account में आ जाएगी। तो आप सारी चीज़ों को मैनेज किए रहेंगे, सारी चीज़ों को एक्टिव जरूर कराए रहेंगे, खास करके जो बैंकिंग काम है। ठीक है, यहाँ पर देखिए एक स्टूडेंट का सारी चीज़ें अप्रूव्ड हैं, लेकिन यहाँ पे एक स्टेटस में इनके रिमार्क्स में दिखा रहा है कि district institute district checker में परमानेंटली रिजेक्टेड रिमार्क में दिखा रहा है due to father's name not match in income certificate, यानी कि जो इनके पिता का नाम है उसमें दिक्कत आ गई है, कहीं कुछ और होगा और फिर से इनकम सर्टिफिकेट में कुछ और होगा, तो इनको वो सही कराना पड़ेगा, अदरवाइज इनको करेक्शन वगैरह कराना पड़ेगा। हाँ, बहुत सारे बच्चे ये भी कह रहे थे, करेक्शन के बारे में पूछ रहे थे, तो करेक्शन वगैरह की डेट जब से पोर्टल ओपन है, तो हालांकि डेट तो ऑफिशियल डेट पहले ही थी, वो निकल गई, इसलिए कि अभी फिर जो पोर्टल वो ओपन हुआ यूपी स्कॉलरशिप का रजिस्ट्रेशन छब्बीस दिसंबर तक होगा। इसी कारणवश हो सकता है कि करेक्शन के लिए अभी पोर्टल ओपन ना किया गया हो, एक साथ दो काम वगैरह होते हैं तो दिक्कत होती है। तभी ये जब छब्बीस दिसंबर के बाद बंद होगा उसके बाद से पोर्टल वगैरह ओपन होगा, तो वो भी मैं सारी चीज़ें बता दूंगा किनको किनको करेक्शन कराना है, क्या क्या दिक्कतें आ रही है और करेक्शन कैसे करना है। अपने मोबाइल फ़ोन से भी आप कर सकते हैं। उसके बाद से हार्ड कॉपी निकाल करके फाइनल सबमिट सबमिट करके हार्ड कॉपी किसी से साइबर कैफे जाके दस रुपये दे करके निकलवा सकते हैं। अगर आप ऐसे कराते हैं मतलब डायरेक्टली साइबर कैफे से तो वो भी बढ़िया रहेगा, लेकिन वहाँ पर ज़्यादा आपका पैसा लग जाता है, थोड़ा सत्तर अस्सी रुपये सौ रुपये। ठीक है, यहाँ आप देखिए बहुत सारे बच्चों की स्टेटस में इस तरीके की समस्या आ रही है कि अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस में response pending by P F M S, यानी कि पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम, इस तरीके से दिक्कतें आ रही है। यहाँ पे रेड का ऑप्शन थोड़ा सा डॉट दिख रहा होगा आपको। ठीक है, उसके बाद से करंट स्टेटस में बात करें तो UP scholar, UP board, ICSE board, high school roll number not match with UP board database, board type other than UP board. ठीक है, मतलब इसमें इस तरीके की समस्या आ रही है कि यूपी बोर्ड का जो रोल नंबर है वो नहीं मैच कर रहा है, या फिर यूपी बोर्ड आईसीएसई बोर्ड का जो भी रोल नंबर है वो मैच नहीं कर रहा है। तो इस तरीके की समस्याएं आ रही है, तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो अकाउंट वेरिफिकेशन है, यानी कि जो चौथा ऑप्शन दिख रहा होगा response pending by P F M P F M S, तो आपको इसमें कुछ करना नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो आपके बैंक का काम है बस वो एन पी सी आई से लिंक रहना चाहिए, आधार से मैप्ड रहना चाहिए, जो आपका जाहिर सी बात है अगर आधार से लिंक नहीं रहेगा, आधार से मैप्ड कहिए या फिर लिंक कहिए, आधार से अगर लिंक नहीं रहता है तो दिक्कत आएंगे। और दिक्कत क्या, आपकी स्कॉलरशिप की राशि तो आएगी नहीं, इसलिए कि जो भी पैसा भेजा जा रहा है A P B S Aadhaar payment bridge system के द्वारा भेजा जा रहा है, मतलब कि आधार आपका लिंक रहना चाहिए, कंपलसरी है, ठीक है। उसके बाद से पेंडिंग है district scholarship committee, ये जो करंट स्टेटस दिखा रहा है, तो जब D W O D W O level यानी कि district लेवल से जब आपका वेरीफाई होगा तब आपका डाटा मिलाया जाएगा। अगर आपने पूरा डाटा सही है, आपका data roll number high school का हर एक चीज़, तब कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर गलत है तो आपको करेक्शन वगैरह कराना पड़ेगा, अदरवाइज अगर आप गलत भर ही दिए तो जाहिर सी बात है करेक्शन के बगैर आएगा नहीं। लेकिन सही है तो ये स्टेटस आपका जब यहाँ से डी डब्ल्यू ओ से वेरीफाई होगा, डी डब्ल्यू ओ वाले देखेंगे कि हाँ इसकी सारी चीज़ें सही है, तो ऑटोमेटिकली आपका करंट स्टेटस सही हो जाएगा और आपकी स्कॉलरशिप की राशि आ जाएगी। तो वहाँ पर मेंशन होकर आएगा कि your account is credited. वो अभी अब मैं आपको नीचे दिखाऊंगा इस तरीके से किस तरीके से मैसेज आता है, ठीक है, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके के स्टेटस में कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे ये सारी चीज़ें शेयर करने लगते हैं कि मतलब वो डर जाते हैं कि नहीं आएगा मेरा पैसा। यहाँ देखिए एक और स्टेटस में rejected by bank, bank name is not as per PFMS bank master, ठीक है। तो इस तरीके की समस्याएं आ रही हैं, तो इसमें क्या करना है, देखिए रिजेक्टेड बाय बैंक कर दिया गया है, मतलब बैंक से रिजेक्ट कर दिया गया है। तो यहाँ पे जो PFMS bank master है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने बैंक में एक बार संपर्क करना है कि आपका डाटा, आपका जो bank account हो वो एक्टिव है या फिर नहीं। एक बार देखिए आप ट्रांजैक्शन ज़रूर कर लेंगे, इसलिए कि बहुत सारे बच्चों को नहीं मालूम रहता है, वो लेट कर देते हैं या फिर ऐसे कहिए उनको नहीं मालूम रहता है, वो सोचते हैं कि मेरा account तो आधार कार्ड की सहायता से खुला है, लेकिन एक बार चेक करा लेंगे कि ट्रांजैक्शन वगैरह हो रहे हैं, आधार कार्ड से आपका पैसा निकल रहा है या फिर नहीं, तो वो सारी चीज़ें आपकी मैनेज हो जाएंगी। और इसके लिए आप एक बार कॉलेज में भी बात करेंगे कि हाँ सर मेरा बैंक रिजेक्ट हो गया है, बैंक से रिजेक्ट दिखा रहा है, तो अदरवाइज वहाँ पर भी आप एक एप्लीकेशन दे देंगे और फोटो कॉपी वगैरह दे देंगे पासबुक की, तो कॉलेज वाले एक बार और आपका जब फॉरवर्ड करेंगे district लेवल पर, तो अगर मान लीजिए कि सपोज कीजिए कि आपका फॉर्म रिजेक्ट ही हो गया है, साइड में कर दिया गया है, बैंक से रिजेक्ट कर दिया गया है, लेकिन जब आपने कॉलेज में दूसरा एप्लीकेशन दिया है, वो एप्लीकेशन जब फॉरवर्ड होकर आगे की ओर जाएगा तो फिर से आपका एक बार डाटा देखा जाएगा, कहा जाएगा कि हाँ ये पूरा सही है, इसका आप सही हो गया है, तो आपका आपकी स्कॉलरशिप पे एक बार और सोच विचार किया जाएगा, एक बार और आपका फॉर्म वेरीफाई करके यहाँ पे डेट मेंशन कर दिया जाएगा। पाँचवें ऑप्शन में पेंडिंग जो दिखा रहा है इसमें डेट मेंशन हो जाएगा, उसके बाद से आपकी स्कॉलरशिप की राशि आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपके बैंक के सारे काम वगैरह सही हैं तब तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, आपकी स्कॉलरशिप की राशि आ जाएगी, ठीक है। अटेंडेंस पे ध्यान देना है थोड़ा सा, अटेंडेंस परसेंटेज 89 इनका है, वो काफ़ी अच्छा है, 75 एबव होना चाहिए, 75 प्लस परसेंटेज होना चाहिए अटेंडेंस का। अच्छा एक चीज़ और, बहुत सारे बच्चे ये कह रहे थे कि सर जो परसेंटेज क्राइटेरिया है, यानी कि आपने आपने भरा होगा गत वर्ष का परीक्षा फल, यानी कि पिछले साल आप पास तो हैं लेकिन पास में भी परसेंटेज रूल क्या है, कितने परसेंट होने चाहिए तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी, कितने होने कितने रहेंगे तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि नहीं आएगी, इस पर भी अभी बात करेंगे। नीचे एक स्टेटस आएगा जिनका रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इनका भी invalid combination of state and district LGD Census code is beneficiary address details, इनके एड्रेस में गलत है, जैसे कि स्टेट का और district का कुछ अलग तरीके के एड्रेस में होता है। जैसे कभी-कभी बच्चे विलेज वगैरह के कुछ और ना स्पेलिंग वगैरह या फिर मिस्टेक कर देते हैं, उसमें दिक्कत आती है। और इसकी वजह से जो बैंक के पासबुक में है उसमें एड्रेस कहीं और का रहता है और कहीं और एड्रेस आधार कार्ड में कहीं और का रहता है। फिर इसमें एक और दिक्कत आती है जो रिजेक्टेड बाय बैंक इस तरीके से स्टेटस दिखा रहा है, तो इसमें आता है कि जो आपके पासबुक पे है वो कहीं और एड्रेस है। या फिर ऐसा भी होता है कभी-कभी, जैसे मान लीजिए कि आप पढ़ाई करते हैं जिस भी ज़िले में, सपोज कीजिए कि आप कहीं भी गोरखपुर या फिर कहीं भी एक यूपी में कहीं एक ज़िला लीजिए, वहाँ पढ़ाई करते हैं और आपका जो bank account है आप कहीं और के रहने वाले हैं किसी और ज़िले के, वहाँ का bank account है तो दिक्कत हो जाती है। आपका जिस भी ज़िले में आपका कॉलेज है उस ज़िले का आपका bank account आपके फॉर्म में सबमिट होना चाहिए। हालांकि पैसा जो आता है, पैसा किसी में भी आ सकता है, आपके गांव वाले में भी आ सकता है, जहाँ खुलवाए हैं वहाँ भी आ सकता है। ये नहीं कि जो फॉर्म में भरे हैं आप, हाँ ये account भरे हैं इसी को सही कराना है। आपके जितने भी account होंगे उनको एनपीसीआई से मैप्ड करा लेना है, उसको सही करा लेना है। एनपीसीआई से मैप कराने के लिए आप ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको समझ में नहीं आएगा वहाँ पे, मैं तरीका ही बता दूंगा। आप जा करके बैंक में संपर्क करेंगे तत्काल, तो बैंक मैनेजर से बात करेंगे। कभी-कभी देखिए बैंक में जाने पे बैंक वाले सुनते नहीं हैं, उनको भी नहीं पता होता है, तो आप डायरेक्ट बैंक मैनेजर से बात करेंगे कि हमारी स्कॉलरशिप की राशि आनी है, एनपीसीआई से मैप्ड है या फिर नहीं। आप एनपीसीआई के स्टेटस को चेक भी कर सकते हैं। स्टेटस चेक करने का तरीका मैंने ऑलरेडी बता रखा है। आप डायरेक्टली सर्च करेंगे जा करके यूट्यूब पे कि एनपीसीआई से कैसे मैप्ड होगा या फिर UP scholarship NPCI mapped by fact tech Shah, तो आपको ऊपर वीडियो मिल जाएगा। उस तरीके से आप अपना चेक भी कर सकते हैं स्टेटस, ठीक है, कि एनपीसीआई से मैप्ड है या फिर नहीं। उसके बाद से देखिए इसमें इनको कुछ करना नहीं है, अगर जो गलत होगा डाटा तो इनको सही कराना होगा, बैंक में संपर्क करना होगा, कोई एड्रेस वगैरह गलत होगा तो उसके लिए एप्लीकेशन देना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए एक और इस, इस स्टूडेंट ने स्टेटस सेंड किया है सात बारह दो हज़ार बाईस को इनका क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। उसके बाद से अभी यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो इनका देखिए यहाँ पे अभी कुछ नहीं दिखा रहा है तो ये परेशान है। तो जाहिर सी बात है सात बारह यानी कि सात दिसंबर दो हज़ार बाईस को इन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है, तो अभी तक इनका फाइनल सबमिशन होगा, फाइनल सबमिशन कर दिया भी होगा, तो अभी पेंडिंग यहाँ पे दिखा रहा है, डॉट डॉट दिखा रहा है। तो अभी मान लीजिए कि आपने लेट से रजिस्ट्रेशन किया है तो वो अभी वेरीफाई होने में थोड़ा समय लगेगा, आगे के इंस्टीट्यूट जब फॉरवर्ड करेगा तब सारे स्टेटस आपके दिखाएंगे, इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये भी वही है, ठीक है। अब देखिए एक और यहाँ पे दिखा रहा होगा, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी बता रखा है, अभी आपने ऊपर देखा। यहाँ पे देखिए एक दिक्कत इस तरीके से आ रही है कि suspected marks percentage below than thirty three percent, उसके बाद से रिजल्ट not declare yet. जैसे कई बच्चे क्या होता है कि एक ऑप्शन आता है, आपको मैंने बताया था कि अगर आप रीचेक वगैरह का फॉर्म भरते हैं या फिर कुछ भी अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता है संपूर्ण, तो आप रिजल्ट not yet declare का ऑप्शन चूज करते हैं, या फिर मार्क्स में कुछ उल्टा पुल्टा आगे नीचे भर देते हैं, बाद में जब मार्क्स वगैरह सही आते हैं, फाइनल आपका रीचेक का रिजल्ट आता है, तब उसको मैनेज करना पड़ता है। तो इसके लिए आपको करेक्शन वगैरह कराना पड़ता है अगर आपने मार्क्स वगैरह सही नहीं भरे हैं तो। अगर आपने पूरा सही भरा है, भरा है उसके बाद ये समस्याएं आ रही हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। गलत होगा तब आपको करेक्शन कराना पड़ेगा, सही है तो ये ऑटोमेटिकली आपका स्टेटस जब डी डब्ल्यू ओ से वेरीफाई होगा फिर से तो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नीचे एक और स्टेटस देखते हैं, यहाँ पे देखिए ये भी उनका सेम है। उसके बाद से यहाँ पर देखिए इनका भी पेंडिंग दिखा रहा है, तो इन्होंने भी लेट से देखिए तीस दस दो हज़ार बाईस को इनका रजिस्ट्रेशन हुआ था, सॉरी हाँ तीस दस दो हज़ार बाईस को अभी तक पेंडिंग दिखा रहा है और पेंडिंग है district scholarship committee. तो यहाँ पे देखिए फॉरवर्डेड जो डेट यहाँ पे फाइनल सबमिशन है इनका अभी भी पेंडिंग में दिखा रहा है। और Status एट institution से फॉरवर्ड की बात करें तो फॉरवर्ड नहीं हुआ है। तो जाहिर सी बात है जब फॉरवर्ड नहीं हुआ है, इन्होंने रजिस्ट्रेशन तो पहले कर दिया है, तीस दस दसवें महीने में ही किया था, लेकिन फॉरवर्ड इनके जो इन्होंने सबमिट किया होगा कॉलेज में वहाँ से फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा होगा, या फिर हो सकता है इन्होंने कॉलेज में फॉर्म को जमा ही नहीं किया हो किसी कारणवश, तो इस तरीके की समस्याएं आ रही होंगी। अगर उन्होंने जमा कर दिया है तो इसके लिए आपको कॉलेज में तत्काल संपर्क करना पड़ेगा कि मेरे फॉर्म को कहाँ रख दिया गया है, मेरा फॉर्म फॉरवर्ड नहीं हुआ है। अगर फॉरवर्ड कहेंगे कॉलेज वाले कि फॉरवर्ड हो गया है तो एक बार आपको उसकी जाँच करानी पड़ेगी कि फॉरवर्ड हुआ है सही में या फिर नहीं। पता चले कि फॉरवर्ड है, इसलिए कि फॉरवर्ड अगर हुआ रहता तो कुछ ना कुछ इस तरीके से आपके स्टेटस में दिखाता, कुछ समस्याएँ आती, आपका स्टेटस में यहाँ पर डेट मेंशन होकर आता, लेकिन इसमें कोई डेट मेंशन नहीं है, यानी कि इनका स्टेटस में कुछ समस्याएँ हैं, इनके स्कॉलरशिप के फॉर्म में कुछ समस्याएं हैं, आगे को भेजा नहीं गया। अगर भेज दिया गया होगा तो वो सही हो जाएंगे, लेकिन जाहिर सी बात है जो स्टेटस दिखा रहा है इसके हिसाब से यही लग रहा है कभी इनका फॉर्म वगैरह आगे की ओर फॉरवर्ड नहीं किया गया है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर देखिए एक और स्टेटस है, बारह दस दो हज़ार बाईस इनका रजिस्ट्रेशन हुआ, चार बारह दो हज़ार बाईस को इनका कंप्लीट हुआ फाइनल सबमिशन। अभी स्टेटस जो इंस्टीट्यूट लेवल से है कह दीजिए कि फॉरवर्ड नहीं हुआ है, तो इसमें अभी थोड़ा समय लगेगा। जो बच्चे लेट से रजिस्ट्रेशन किए हैं उनके स्टेटस में अभी थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है। अब देखिए ये जो आपका दिखा रहा है यहाँ पे, ये 2021-22 की स्कॉलरशिप है और पैसा कैसे आता है ये देख लीजिए। ऐसे करके करंट स्टेटस में जब आपका पैसा आएगा तो यहाँ पे देखिए पांचवा जो ऑप्शन दिख रहा होगा verified by D W officer, यानी district वेलफेयर ऑफिसर से वेरीफाइड होगा, यहाँ पे डेट मेंशन हो जाएगा, ठीक है। दो एक दो हज़ार बाईस यानी कि दो जनवरी दो हज़ार बाईस को इनका वेरीफाइड हुआ और उसके बाद से एक पैसा इनका भेजा गया उसके बाद से दो दिन बाद से, तो स्कॉलरशिप ऑफ आर एस इतना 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 और फिर से रिवर्समेंट ऑफ आर एस इतना disbursed in your Aadhaar based bank account और bank account, ठीक है। आधार बेस्ड bank account और bank account अर्थात और भी कोई bank account होगा आधार से जो लिंक होगा उसमें भी भेजा जा सकता है। और इनकी जो स्कॉलरशिप की राशि आई थी, ये मेरे परिचित के हैं, तो इनकी जो स्कॉलरशिप की राशि आई थी वो इनके जो फॉर्म में जो इन्होंने bank account भरा था उसमें नहीं आई थी, इनके गांव वाले bank account में आई थी। तो वो भी आपको एक्टिव रखना है, जो आपका अदरवाइज एक से अधिक bank account है तो सभी को एक्टिव रखना है, सभी को आधार कार्ड से लिंक रखना है, ठीक है। इस तरीके से आपका मैसेज आता है। अगर कई बार क्या होता है कि जब स्कॉलरशिप की राशि आती है तो मोबाइल फ़ोन पर मैसेज नहीं आता है, तो मैं चेक करने का तरीका ही बता दूंगा, काफ़ी कम समय है अब आपकी स्कॉलरशिप की राशि आने में, तो मैं चेक करने का तरीका भी बता दूंगा कैसे चेक कर सकते हैं। अदरवाइज जाकर के आप बैंक से भी चेक करा सकते हैं, लेकिन बच्चे सोचते हैं कि बैठे बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से ही चेक कर ले, कभी मैसेज नहीं आता है तो। अब देखिए यहाँ पे ये जो समस्या है वेरीफाइड बाय बैंक, वेरीफाइड से बैंक से वेरीफाइड हो गया है। और ये देखिए करंट स्टेटस की बात करें, यहाँ पे डी डब्ल्यू ओ से वेरीफाइड कर दिया गया है बारह बारह दो हज़ार बाईस को। और U I D never enable for D B T यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जो होता है, DBT यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जो आपका गवर्नमेंट के लिए कोई भी स्कीम वाला पैसा भेजता है, कोई भी गवर्नमेंट का पैसा आता है वो DBT के द्वारा ही आता है। तो इसमें क्या है, बारह बारह दो हज़ार बाईस को इनका वेरीफाइड हुआ है, सारी हर चीज़ें वेरीफाइड है, लेकिन इनको एक बार आधार अपने जो bank account है उसको जाकर के एक बार ट्रांजैक्शन वगैरह अपने आधार कार्ड से कर लेना पड़ेगा। You I D invalid यानी कि जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो इन इनेबल्ड बता रहा है, तो उसको सही कराना कराना पड़ेगा, ठीक है, फॉर DBT के लिए। तो उसको एक बार चेक करा लेंगे और एक बार और अपना ट्रांजेक्शन जब कर लेंगे, अगर bank account एक्टिव है, सही है, पैसा वैसा निकल रहा है, तब कोई दिक्कत नहीं आएगी। कभी कभी ऑटोमेटिकली ऐसे शो होने लगता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं आती है। जब पैसा आपका भेजा जाता है तो आपके bank account में चला आता है, कोई समस्या नहीं है। लेकिन आप अपने बैंक में एक बार इसके लिए संपर्क करेंगे अगर आपका स्टेटस ऐसे दिखा रहा है तो, ठीक है। उसके बाद से यहाँ आप देखिए IFSC code either or not present currently inactive in the bank branch, यानी कि देखिए यहाँ पे जो बैंक ये समस्या आएगी अगर, तो आपका जो बैंक है वो मर्ज हुआ होगा, मतलब किसी और बैंक में आपका ऐड हुआ होगा कोई बैंक, तो IFSC code वगैरह चेंज हो जाते हैं, तो इसके लिए भी आप जो स्कॉलरशिप की राशि है वो फंस जाती है, नहीं आ पाती है। इसलिए कि भले ही आधार कार्ड की सहायता से भेजा जाता है, लेकिन IFSC code वगैरह चेंज हो जाते हैं तो दिक्कत आती है। तो इसके लिए आपको करेक्शन वगैरह कराना पड़ेगा IFSC code को, और इसके लिए आपको कॉलेज में बात करनी पड़ेगी। कॉलेज में आपका जो करेक्शन वगैरह कराएंगे तो उसमें आपको सारी हार्ड कॉपी कॉलेज में फिर से सबमिट करनी होती है, वो फिर से फॉरवर्ड होता है, फिर से जाके आगे की ओर वेरीफाई होता है, तब आपका वो पैसा आ पाएगा, नहीं तो नहीं आ पाता है। अगर आपका पूरा सही है, अब जाहिर सी बात है कि जब मर्ज होता है तो IFSC code बहुत सारे डाटा वगैरह चेंज हो जाते हैं बैंक के, दूसरे बैंक का IFSC code हो जाता है, तो इसमें दिक्कत आती है। तो इसके लिए आपको जब करेक्शन के लिए मतलब आएगा डेट, तो उसमें आपको bank account वगैरह को सही चेंज कराना पड़ेगा, सही कराना पड़ेगा, नहीं तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि फंस जाएगी, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर देखिए एक और छात्र छात्रा द्वारा 50% से कम प्राप्त करने के कारण ब्लॉक किया गया है, और इनका 2021-22 की स्कॉलरशिप है, मतलब फॉर्म है, लेकिन इनका ब्लॉक क्यों किया गया है यहाँ पे आपको सीधे तरीके से दिख रहा होगा वर्तमान स्थिति में। और इनका वेरीफाइड है, हर एक चीज़ वेरीफाइड है, 8/3/2022 को इनका वेरीफाइड भी हो गया था, लेकिन 50% से कम, यानी कि जो आपके परसेंटेज रूल है, अभी मैंने शुरू में कहा था कि परसेंटेज क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, तो जो परसेंटेज क्राइटेरिया है कम से कम आपके 50% होने चाहिए। 50% से नीचे आती है तो समझिए कि आपकी फेल कह लीजिए या फिर बैक कह लीजिए, ईयर बैक कह लीजिए, फेल तरीके से कह लीजिए, तो आपकी स्कॉलरशिप की राशि नहीं आएगी। हो सकता है अब इस बार से या फिर अगले बार से 60% का क्राइटेरिया लग जाए, परसेंटेज क्राइटेरिया, यहाँ 60% आपके होने ही चाहिए, लेकिन इनका 50% के कारण बैक दिखा रहा है, फेल दिखा रहा है, ठीक है, मतलब रिजेक्ट हो गया फॉर्म। उसके बाद से यहाँ पर दिखा रहा होगा आपको 4/11/2022 को इनका फाइनल सबमिशन हुआ था, रिन्यूअल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए करंट स्टेटस में application form finally submitted, मतलब इन्होंने ऑनलाइन सबमिट तो कर दिया था, but not received by institution, institute के द्वारा रिसीव्ड नहीं, मतलब इंस्टीट्यूट के द्वारा रिसीव नहीं किया गया, और इंस्टीट्यूट अगर रिसीव भी कर लिया होगा, कई सारे बच्चे कहते हैं कि सर मैंने तो जमा कर दिया है कॉलेज में, कॉलेज वाले जमा कर लिए हैं, लेकिन हो सकता है कॉलेज वाले आगे की ओर फॉरवर्ड भी ना किए हों, ये भी समस्याएं आती हैं। तो इसके लिए आपको तत्काल कॉलेज में एक बार संपर्क करना है, सारे फॉर्म को देखने हैं कि क्यों क्या समस्या आ रही है, कॉलेज वाले सही में फॉरवर्ड किए हैं या फिर नहीं किए हैं। तो इसके लिए आपका, इसलिए कि ये सारी चीज़ें ऑनलाइन होंगी नहीं, जाहिर सी बात है ऑनलाइन तो आपने कर दिया, सारी चीज़ कर दी है, लेकिन ये जब आपका फॉर्म ही कॉलेज में रह जाएगा, कॉलेज वाले भेजेंगे नहीं या फिर आप नहीं जमा करेंगे तो आपका स्टेटस ऐसे ही दिखाएगा। इसके लिए आपको अपने फॉर्म को देखना होगा, अपने कॉलेज में भी संपर्क करना होगा। तो I hope कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और भी कोई डाउट्स हो, आपके स्टेटस में अलग तरीके की समस्याएं हैं, तो आप जा करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिख रहा होगा, उस पर आप व्हाट्सएप पे सारी चीज़ों को शेयर कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको मालूम है कि अट्ठाईस दिसंबर और या फिर उसके बाद से आपकी स्कॉलरशिप की राशि आनी है। तो बैंकिंग काम जो मेन पॉइंट्स है, बैंकिंग काम आपके सही रहने चाहिए। स्टेटस में कुछ अलग तरीके की समस्याएं दिखा रही हैं, अगर आपका डाटा पूरा सही है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी। प्रत्येक प्रकार के स्टेटसों की स्कॉलरशिप की राशि आएगी अगर आपका डाटा सही है तो। और फंड में पैसा, देखिए फंड में तो शुरुआत में तो फंड में पैसा खत्म नहीं होगा, बाद में जब फरवरी मार्च तीसरे चौथे शिफ्ट में जब स्कॉलरशिप की राशि आएगी उसमें फंड की समस्याएं आएंगी। तो अगर आपका डाटा सही है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपका स्टेटस किसी तरीके से दिखाए आपकी स्कॉलरशिप की राशि आ जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।